इस संसद ने बहुत से ऐसे ऐतिहासिक बहस के ऐतिहासिक मुद्दों पर बहस देखा है और उसका इतिहास यही रहा और मैं समझता हूँ कि ऐतिहासिक मुद्दों पर जो बहस हो रही है इसको भी देश देख रहा है दुनिया देख रही है ऐसे कई एतिहासिक मुद्दों पर बहस हुई है जिसका गवाह ये संसद है आज जालिया वाला बाग 2019 के संसोधन बिल पर जो बहस हो रही है मैं धन्यबाद देना चाहता हूँ भारत सरकार के मंतरी भक्त प्रहलाद जी को जीनों ने ऐसे एतिहासिक मुद्दों पर बहस के लिए इस देश के संसद को प्रेरित किया है जो देश की जलता को भी प्रेरित करेगी सभापति महोद है मैं जहां से संसद हूँ बलिया 292 के अंदोलन का केंद रहा और मैं जहां से पिछले बार बहुत दिनों से सांसत था 1857 का अंदोलन का केंदर भदोही रहा है 22 लोगों की कच्ची फांसी आजादी के लड़ाई के दिनों में भदोही में हुआ था जहां रास्ति इसमारक थाकुर जूरी सिंखे इसमिर्टी में बना है और 1942 मुझे लगता है कि 1857 के अंदोलन ने 1947 के अंदोलन को प्रेरिट किया था 1940 के अंदोलन में हमारे छेत्र में जहां से मैं आता हूँ दौरा पती जी मुहम्म्दाबाद में जात्रों ने अंदोलन किया था देश को आजादी कर आस्ता दिखाया था मुहम्दाबाद में भी एक ऐस्मारक बना है जहां बाबpage Poojan राईजी ने अपनी सहादत दिया था 1942 में भईरिया में जो सही दिसमारक बना है सुकपुरा में जो सही दिसमारक बना है सभापती महोदे वहाँ आंदोलंद का केंदर था कॉसल कि सोड उस अंदोलन के नित्रितों कर रहे थे सुदर्शन सिंग उस अंदोलन का नित्रितों कर रहे थे और अठारत सस्तंतावन के अंदोलन को मैं जहां से सांसदू बलिया से मंगल पांडे के नित्रितों में वह अंदोलन हुआ थे और वही आंदोलन उनाई जभ अलिस के आंदोलन को पेरिट किया है सभापती महोदे राश्टी आंदोलन को कहीं भी राजनेतिक मुद्दों के बहुत में नहीं नहीं आना चाहिए जो आज राश्टी मुद्दों पर संसद में बहुत हो रहे थे मैं इस बात को कह सकता हूँ कि ये बहुत संसद में हास्यासपत न बने इसकी भी कोशिस जरूर होनी चाहिए रास्ती मुद्वों पर हमारे मत्मेथ कहा है और रास्ती सवाल पर हमारे मत्मेथ कहा है जिस कांग्रेस के नेत्रित में देश की आजादी लड़ी जा रही थी सभापती महोदय उस कांग्रेस में समाप्रसाद मुखरजी भी होते थे महामना मदन महानवाली भी होते थे अचुत पतवर्धन भी होते थे, जैप्रकास नारायन भी होते थे, रामन अर लोहिया भी होते थे उसी कांगरेस में ये मिस्ना मुद्री पात भी होते थे, दांगे भी होते थे सभापती महोदय, वह कांगरेस देश को आजादी की लड़ाई दिलाने के लिए उसके नितृत में सब लोग राष्टी सवाल पर लड़ रहे थे कांग्रेस के जंडे के नीचे छमा करेंगे वह कांग्रेस चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस नहीं बनी थी वह कांग्रेस आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए बनी थी और जो लोग इस बात को नहीं जानते हैं डाक्टर हेड़ गेवार नागपूर में उस कांग्रेस के करांती कारी कारे करता होते थे भारत के इतिहास को देख लिजिए भारत के इतिहास कुछ लोग काते हैं कि इतिहास बदलने की इतिहास में इतनी ताकत होती है कोई माई का लाल इतिहास नहीं बदल सकता है उसकी सत्यता जरूर पर मारी पूनी चाहिए हमारे बलिया से जहां से मैं आता हूँ जहां चित्तु पांडे ने जहां ठाकुर जगरनाश सिंग ने देश की आजादी की लड़ाई लड़ी जहां कौसल किसोर ने आजादी की लड़ाई लड़ी जहां सिर्फु जनराय ने आजादी की लड़ाई लड़ी उस इतिहास को कोन बदल सकता है किसमें ताकत है उस इतिहास को बदलने की ये रोना रोने से कभी भारत का इतिहास बदलने वाला नहीं है और मैं कर सकता हूँ कि भारत के इतिहास तथ्य को सम्मामित करने का स्रेष्टता प्रदान करने का जो काम हमारी सरकार ने किया है इस संसद उसकी प्रसंसा करनी चाहिए उनाई सब्यालिस के अंदोलन के महान नेता जैप्रकास नरायन के गाउं सिताब दियरा मेरास्टी समारक बनाने का प्रेणा आज के ग्रीह मंत्री और पार्टी के अज़क्ट अमित भाईसा ने दिया प्रधान मंत्री जी के नेत्रित में कैबिनेट में फैसला किया उसमारक बन रहा है जिसके सहत्रक्स का चेर्मेल में और मैं कह सकता हूँ कांग्रेस के नेत्रित में जब आजादी की लड़ाई लड़ी गई थी जालिया वाला बाग का इसमारक बना था तो उस समय कांग्रेस का फैसला हुआ था तो उसमें सामापसाद मुखर्जी भी होते थे, याद कर लिजी। आपको मालूम नहीं है तो आप हमको मत बताएगा, सौगत राय, हमको मत बताएगा, आप जाकर बंगाल में मुंता बनाज़्ी का हिप्यास पढ़िएगा। हमको मत बताइए सुवास चंद्रबोश के इतिहास को मैं जानता हूँ जिस कांग्रेस ने सुवास बादू को ज्ख्ष बनने के बाद भी उसकी केबिनेट नहीं बनने दिया माने मंत्र जी मैं अपनी बात एक मिनिद में समाप करके अपनी बात पूरी करता हूँ और भैक्ष जी ये राश्टी समारक अधिनियम जो 2019 का जालिया बाला बाग ले आया गया है मैं इसकी पूरी तरह इस बात से सहमत हूँ और मैं कह सकता हूँ कि जितने राश्टी समारक इस देश में हैं उसके संस्कृति मंत्रा ले उसके रखाखाओ का भी काम करे मैं यही बात कहते हैं अपनी बात पूरी करता हूँ